देश की धरोहर हमारी खुद की पहचान है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Young Bites, मैं हूं आपके साथ पूजा ठाकुर। और हमारे देश की धरोहर की पहचान को बरकरार रखने में Inder Singh का काफ़ी ज़्यादा रोल है। और आपको बता दें कि इन्हें स्टेट अवार्ड के लिए भी जो है इनका नाम जो है वो घोषित किया गया है। सबसे पहले इनसे आपको रूबरू करवाते हैं और इनकी एक्साइटमेंट भी जानते हैं कि आखिर इनकी काम की पहचान होना और उनको सराहना मिलना कितना अच्छा लगता है। सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है Young Bites में।
शुक्रिया।
अ, मुझे बताइए अ, इंदर जी, कितनी खुशी आपको है, क्योंकि कितने सालों से, लगभग 40 से 45 सालों से आप धरोहर जो है उसे संभाल के रखते थे और उसे पहचान मिलना, जब आपको पता लगा कि आपका नामांकन किया गया है इस अवार्ड के लिए, क्या कहेंगे? आर्ट एंड क्राफ्ट में खास।
देखिए, ये 25 तारीख रात 10 बजे जब ये लिस्ट निकली तो मैंने मोबाइल पे देखा। आप यकीन मानिए कि मुझे इतनी खुशी हुई कि मैं खुशी के मारे अ, कुछ बोल नहीं पा रहा था। मेरा बेटा मेरे साथ था, कहता पापा क्या बात है। मैंने कहा बेटे मुझे स्टेट अवार्ड के लिए चुना गया है, तो ये आप भी पढ़ के मुझे बताइए, क्योंकि मैं इतना खुश था उस वक्त। एक ही लफ्ज़ पढ़ा जब मेरा अपना नाम देखा, तो जब मुझे ये स्टेट अवार्ड के लिए हमारे जम्मू कश्मीर यूटी सरकार ने मुझे इस अवार्ड से नवाजा है, मैं तो जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट का बहुत ही धन्यवादी हूँ, शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे जो अपना स्टेट अवार्ड जो जम्मू कश्मीर का अवार्ड दिया है, ये मेरे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है। बल्कि ये जम्मू कश्मीर के लिए भी बहुत बढ़िया कि सभी लोगों के लिए कि जो काम मैंने किया उसके लिए अगर मुझे ये अवार्ड आज मिला है तो मैं ये क्या समझता हूँ कि ये मेरे लिए बहुत ही खुशी का वक्त था। और, और भी खुशी जब सुबह देखा पेपरों में तो और भी ज़्यादा खुशी हुई कि वाकई मुझे अवार्ड के लिए चुना गया।
जी, तो अवार्ड मिलने की खुशी वो तो बहुत ज़्यादा रहती है, क्योंकि खुद को भी रहती है, फैमिली को भी रहती है। इसके साथ साथ कितनी मेहनत लगी थी इस अवार्ड को हासिल करने में, इस अवार्ड पे आपका नाम आने में किस तरह की खुशी आपकी थी और कितनी मेहनत मैं कहूँगी कि लगी है, क्योंकि 40 से 45 साल की ये मेहनत है।
देखिए, ये तो मुझे कभी मैंने ज़िंदगी में सोचा नहीं था कि कभी मुझे अवार्ड मिलेगा और ना ही मैंने अवार्ड के लिए काम किया था।
जी।
दरअसल ये घर की धरोहरें थी। घर से हम जब सगला बनाने का जो डोगरा हमारा कल्चर है, हम उसमें बर्तन बनाते हैं सगले, जो हमारे हाथ से बनते हैं, मिट्टी से, मिट्टी के ऊपर हम पैटर्न बना के तो हाथ से ही बनाते हैं।
जी।
कुछ और भी बर्तन दो तीन किस्म के इस वक्त है तो हम खुद उसको बना रहे हैं। लेकिन जो मैंने ये, आ, अपना धरोहरें बचाने का काम किया, क्योंकि हमारे बड़े जो थे, हमारे बाप दादा थे, यही काम करते थे बर्तन बनाने का। तो उसी बेसमेंट पे मैंने यही सोचा कि ये जो हमारे कारीगर जो पुराने डिज़ाइन भी उनके ऊपर बनाते थे, बर्तन भी डिफरेंट टाइप के डिज़ाइन बना के बनाते थे, उनके ऊपर फिर डिज़ाइनिंग कटिंग करते थे। तो उनकी याद में अपने के साथ मैंने बड़े बड़ों के साथ में मेल रख कर जब उनको टैली किया तो मैंने कहा एक दिन तो हम सारे लोग ही आस्ता आस्ता तो जो उम्र के हिसाब से तो सारी दुनिया को जो भगवान ने हमें भेजा तो वापस भी जाना। तो उसी मद्देनज़र रखते हुए ये मैंने अपनी जो हमारे जम्मू कश्मीर का जो आर्ट था, सबसे पहले मैंने जम्मू कश्मीर का अपना जो आर्ट इकट्ठा करना किया, जो हमारे बर्तन हाथ से बनाए, ये जितने भी बर्तन मैंने इकट्ठे किए हैं, इनमें सारे ही हाथ से बने जो हमारे बड़े जो हम बेसिकली हम ठठेरे हैं, ठठियार जिनको बोलते हैं, जो बर्तन बनाते हैं पीतल के, उनको ठठियार बोला जाता है। तो हमारा ये पुश्तैनी काम है, पता नहीं पाँच सात सौ सालों से ये हमारे बड़े जो है करते आ रहे हैं।
जी।
तो आज मेरे फादर साहब, मेरे पिताजी, मेरे दादाजी, मेरे परदादा जी और उनके बड़े भी जो थे, ये यही काम करते हैं, जो गागरें और जो हमारे यहाँ डोगरी में बोला जाता है गागर, सगला, गड़वी, ये बाकी जो पीतल के छोटे छोटे बर्तन जो आम होते थे, तो उस टाइप के जो परात वगैरह होती है, तो ऐसे हम मिक्स लोग जो जितने भी हमारे यहाँ 1911 की सेंशन रिपोर्ट के मुताबिक हमारे पैंसठ घर थे यहाँ पर जम्मू में।
आपके दादा, आपके परदादा इन्हीं कामों में। जी। जी।
लेकिन ये ऐसा एक दौर आ गया कि लोगों का जो हमारे नए बच्चे हैं ये पढ़ी पढ़ाई लिखाई में चले गए, तो अब ये हमारे काम करने वाली फैमिली है तो सात आठ फैमिली रह गई हैं, तो ये भी लुप्त होती जा रही हैं।
जी।
तो इन्हीं के मद्देनज़र रखते हुए हमने जो इनको आगे संजोया या छोटा मोटा अभी भी बर्तनों का या मॉडल थोड़ा बहुत काम कर रहे हैं, क्राफ्ट का या आर्ट का जो भी, तो इसी को बचाने की हमारी कोशिश है कि ये चीज़ें हमारी जो बची रहें और बच्चे नए जो है वो काम करें।
जी। जी इंदर जी, दसवीं क्लास के अगर विद्यार्थी की बात की जाए तो उसकी इतनी सोच डेवलप नहीं होती है कि देश के लिए कुछ किया जाए, धरोहर के लिए कुछ किया जाए। आपके समय की बात की जाए तो दसवीं में आप थे जब आप डोगरा म्यूज़ियम देखा था आपने और म्यूज़ियम्स में आप जाते थे और देखते थे ये इतनी एंटीक चीज़ है और काफ़ी ज़्यादा खुशी होती थी और तब से ही आपने इस चीज़ को संजोना शुरू किया।
ये बहुत अच्छी बात पूछ ली आपने। दरअसल उन्नीस सौ चौहत्तर में मैं मैट्रिक में था, तो यहाँ डोगरा ये सेक्रेटरीट के बाहर जो हमारा डोगरा का क्या है उनका नाम है, डोगरा, वहाँ आर्ट डोगरा गैलरी हुआ करती थी, डोगरा आर्ट गैलरी।
म्यूज़ियम। जी।
लेकिन उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में इसका नाम जब ऊपर मुबारक मंडी में इसको लाया गया तो वहाँ इसका डोगरा आर्ट म्यूज़ियम नाम जो इसको किया गया। तो मैं ऐसे ही डोगरा हॉल में जब गया तो डोगरा भवन में, तो मैंने वहाँ सुन रखा था कि क्योंकि हमारे फादर कहते थे यहाँ एक अजायब घर है या एक चिड़ियाघर होता था किसी ज़माने में, वो तो हमने नहीं देखा, लेकिन जब अजायब घर गया तो हमें ये उर्दू का लफ्ज़ पता ही नहीं होता था अजायब घर किसको बोलते हैं। तो किसी ने बताया वो पुरानी चीज़ें वहाँ रखते हैं, क्योंकि उस वक्त इतना नहीं ज्ञान था क्यों क्या। तो जैसे मैंने वो उन्नीस सौ चौहत्तर में डोगरा गैलरी देखी यहाँ पर, तो उसमें जब वो तोहफे वगैरह कुछ पेंटिंग है, पेंटिंग के बारे में इतनी जानकारी तो नहीं थी, लेकिन जब जो ये चीज़ें देखी तो एक मन में ख्याल है कि क्यों ना मैं भी एक जो मेन मुद्दा था यहीं से उठा था उन्नीस सौ चौहत्तर में, तो उस वक्त मैंने यही सोच कर किया कि अगर ये चीज़ें जो सरकार हमारी रखती है, हमारे पास तो लोग बर्तन लाते रहते हैं, तो ये ज़ाया हो रहे हैं, क्यों ना मैं भी इसको बचाने की कोशिश करूँ।
क्योंकि काम भी यही था आपका।
मेन असली जो मेरी शुरुआत थी वो डोगरा आर्ट गैलरी से ही शुरू हुई। तो आज मालिक की दया से बहुत बड़ी कलेक्शन है मेरे पास, जो ज़्यादातर मैंने बर्तनों पर ही काम किया।
जी।
अभी तो मैंने यहाँ बाहर जो जगह की कमी होने के कारण काम ही रखा।
जी, जी।
और
आपके पास 90s की, 20s की कलेक्शन है, क्या-क्या कलेक्शंस आपके पास है? जितने भी व्यूअर्स देख रहे हैं वो ज़रूर जानना चाहेंगे, जो आपने अभी यहाँ पर रखी हुई है।
देखिए, ये सारी कलेक्शन जो है कम से कम 200, 250, 300 साल पुरानी है। तो ये लोग आते थे टूटे हुए बर्तन लेकर, तो इसको भाई बदलना है या इसको ये रिपेयर करवानी, तो कुछ लोग देखते थे ये रिपेयर के काबिल नहीं रहे, तो लेकिन मुझे इसका ज्ञान हो गया तो मैंने हम उनसे बदल देते थे या उनसे ख़रीद लेते थे, तो उसी से ये हमारी कलेक्शन आस्ता आस्ता आगे बढ़ गई।
कितना डिफ़िकल्ट रहता है ये कलेक्ट करने के लिए, क्योंकि पेरेंट्स का भी सहयोग मिलना ज़रूरी रहता है और खुद आपने कहा कि जिस तरह से 10वीं से आपने शुरुआत की, आपके लिए डिफ़िकल्टी आई इस चीज़ को संजो के रखने के लिए?
देखिए, बिल्कुल बहुत डिफ़िकल्टी है। मैं तो अपनी सारी फैमिली का सहयोग है, मेरे बड़े भाई हैं तीन मेरे से, तो उन्होंने पूरा भरपूर मेरा साथ दिया है और उन्हीं की वजह से ही अगर सच यही पूछा जाए तो जब तक घर वाले साथ ना हो, ये बहुत महंगा शौक़ है, कोई सस्ता शौक़ नहीं, बहुत महंगा शौक़ है।
जी, जी।
तो इसमें उनका मेरे साथ बिल्कुल, मैं कहता हूँ कि वो मेरे सर पर उन्हीं का हाथ था, तो आज मैं इस मुकाम पर पहुँचा और जो मुझे ये अवार्ड मिला है ये मैं अपने भाइयों को समर्पित करता हूँ।
जी, तो जिस तरह से नाइन्टीज़ की बात की जाए या जिस तरह से बात की जाए, आपने इतनी सारी जो है कलेक्शन की हुई आर्ट एंड क्राफ्ट में, आप खुद बनाई हुई, क्योंकि उस टाइम पर जो कारीगर होते थे वो आज के टाइम पे तो बिल्कुल लुप्त हो चुके हैं, कुछ इक्का दुक्का ही है जो इन कामों को जो है बढ़ावा देते हैं।
देखिए, 2003 में हमने एक बहुत बड़ा हुक्का, जो जम्मू में हुक्के चलते थे, वो इसलिए बनाया लोगों को बताने के लिए कि हुक्का पीना तो खैर लोगों ने छोड़ दिया, तम्बाकू के यही एक संदेश था उस वक्त का कि लोग ये देखेंगे, वो कहेंगे ये क्या चीज़ है, तो उनको जो जो वहाँ के गाइड होंगे वो बताएंगे ये एक हुक्का आता है, वो पूछेंगे ये किस काम आता था।
जी।
तो ये आज जैसे हम कहते हैं नशा मुक्त होना चाहिए भारत हमारा या जम्मू कश्मीर भी, तो उसी बेस पर हमने एक मॉडल के तौर पर जो काम करते थे, तो मैंने और बड़े भाई साहब ने सभी ने मिलके हम एक वो इतना मुग़ल स्टाइल के हमने कोशिश की थी कि जैसे मुग़ल हुक्का इस्तेमाल करते, आप कभी मुबारक मंडी जाइए डोगरा आर्ट म्यूज़ियम में, हमने उनको दे दिया ताकि वहाँ लोग काफ़ी आते हैं, देख सकते हैं।
जी, जी। जी।
तो एक तो वो हमने सबसे पहले जो था वो उनको हमने दे दिया।
जी।
उसके बाद और भी कई चीज़ें बनाई जो लोग हमारे से ख़रीद कर भी ले गए।
जी। आप लोगों को मैं एक चीज़ बता दूं कि बड़े-बड़े गागर तो आपने देखे होंगे, लेकिन आज हम आपको बहुत बड़ा गिलास जो है वो दिखाने जा रही है। ये काफ़ी ज़्यादा भारी है, मैं कोशिश करूँगी इसे उठाने की। तो ये जो है ये इंदर जी ने खुद बनाया हुआ है और इतना बड़ा गिलास मुझे नहीं लगता कि आपने शायद ही देखा होगा। तो इंदर जी, कितनी मेहनत लगी इसे और ये कितना वेट है इसका?
इसका वेट है जी साढ़े तीन किलो, पौने चार लीटर के करीब इसमें पानी आता है जी, और इसकी हाइट है अठारह इंच के लगभग।
जी, तो आप जितने व्यूअर्स देख रहे हैं इसे देख सकते हैं कि इतना बड़ा गिलास जो है आपने शायद ही देखा होगा, क्योंकि एंटीक पीस ही मुझे ये लग रहा है और ये इन्होंने 2005 में बनाया हुआ है, तो इसे भी इन्होंने संभाल के रखा हुआ है।
नहीं नया नहीं।
और इसको बनाने में कितना समय लग गया था आप पे?
देखिए, इसमें काफ़ी समय लगता है। पहले ये मिट्टी के पैटर्न बनते हैं, मिट्टी के ये इसका कोई पैटर्न नहीं होता, ये मिट्टी के ऊपर ही बनाकर उसको आस्ता आस्ता ऊपर उस पर बड़ा किया जाता है, तो राउंड लगाते हैं, जैसे कुआँ खोदते तो ऊपर लगाते हैं तो नीचे जाता है। तो ये ऐसे ही इसको मोल्ड करके इस मिट्टी को आस्ता आस्ता ऊपर ऊपर से ऐसे ऐसे करते जाते हैं।
जी।
जैसे हमने ये यहाँ से शुरू किया, इसका ये पेंदा बनाया, ये बाद में वैक्स से किया जाता है। तो इसको ऐसे करके इसके ऊपर फिर ऐसे एक मिट्टी का लेयर लगाते हैं, एक इंच फिर सूखने के लिए रख देते हैं। दूसरे दिन या दो घंटे के गर्मियों में ज़्यादातर बनाया जाता है, क्योंकि धूप होती है तो मिट्टी सूखती है। फिर इसको ऐसे ऐसे करते जाते हैं, ऊपर एक एक इंच करके बढ़ाते जाते हैं, तब जाके ये स्टैंड होता है।
जी।
फिर वैक्स होता है, उसमें रेजन और हम वैक्स मिक्स करके दो चीज़ें बनाते हैं, वो नरम हो जाता है, काफ़ी मतलब कि सॉफ्ट सा हो जाता है।
तो इसमें पानी पीना भी काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहता है, क्या कहोगे?
हाँ, पीतल के बर्तन में, तांबे के बर्तन में जो हमारी मेटलें थी, ये तो मैंने संदेश दिया लोगों को, क्योंकि स्टील, शीशा, प्लास्टिक, अल्मोनियम, ये चीज़ें जब मैदान में आ गई, मार्केटों में आ गई, तो लोगों ने इसका इस्तेमाल किया। पीतल का, तांबे का बर्तन ख़त्म कर दिया। आज डॉक्टर लोग आपको बताते हैं कि तांबे के बर्तन में पानी रात को रखकर सुबह पियो या पीतल के बर्तन में खाना बनाओ, क्योंकि अब ये चीज़ें ख़त्म हो चुकी थी।
जी।
अब दोबारा दौर आने की उम्मीद बंधी है, लोग आ रहे हैं। ये एक संदेश था कि हमें पीतल के, मैंने जब ये उन्नीस सौ पाँच, दो हज़ार पाँच में बनाया तो मैंने नेशनल एग्जीबिशन दिल्ली में करने गया इंदिरा गांधी आर्ट सेंटर में, तो वहाँ भी मैंने ये रखा था। मुबारक मंडी में किया तो यहाँ भी हमने बताया, Gandhinagar college, parade women college, कुछ स्कूलों में तो काफ़ी बच्चों ने देखा तो वो हैरान होते थे ये क्या था। तो हमने कहा ये लोग पहले पीतल के बर्तन में पानी पीते थे, और नए बच्चों को पता ही नहीं है कि हम मेटल में पानी पीते थे, क्यों पीते थे, ये सेहत के लिए बहुत अच्छा है।
जी। पीते थे। उसके इम्पोर्टेंस नहीं पता। आपको ये भी बता दूं कि कई जगह पे इन्होंने म्यूज़ियम जो है वो लगाया और आप इनका हिमालयन हेरिटेज म्यूज़ियम के नाम से जो है ये उसके चेयरपर्सन है और बच्चों में जागरूकता लाने का काफ़ी ज़्यादा इनमें क्रेज़ रहता है। और इसके साथ साथ मैं एक और चीज़ बता दूं कि इन्होंने ब्रह्मांड <laughs> बनाया हुआ है और यहाँ पर आपने देखा हुआ है कि ये इसे धरती कहते हैं जो ये नीचे है, और यहाँ पे सूरज भी बनाया गया है, तारे भी बनाए गए हैं, चांद भी बनाए। इसकी इंपॉर्टेंस के बारे में आप थोड़ा सा बताइए।
देखिए, ये तो जब ये काम किया जाता तो उस वक्त दिमाग में, मन में क्या होता है कि मैंने क्या करना है, तो ऐसे ये ख्याल आ गया कि एक बनाते हैं ऐसे ही, तो वो जब काट के ये पीस जोड़े तो बनाए, तो ऊपर डिज़ाइनिंग से मैं ये जब ये बनाया तो एक ख्याल आया कि इसको ब्रह्मांड का शक्ल दे देते हैं, क्योंकि यहाँ सूर्य देवता जी आ गए, यहाँ नीचे हमारी ये धरती आ गई, ऊपर ये आ गई, और उसके ये चांद सितारे आ गए, ताकि ये हमारे पूरे ब्रह्मांड में दर्शाया गया कि ये।
धरती आ गई। जी, तो इसमें दीपक वगैरह रख के उज्जवल जब ये होता होगा तो काफ़ी खूबसूरत लगता होगा।
हाँ, वो तो देखिए जब ये हम रखेंगे तो इसकी पूरी शेप जो है ये तो हमारी दीवारों में पड़ती है, एक बड़ा सुंदर दृश्य बनता है रात को।
जी, जी।
आजकल तो लैंप सिस्टम है जो हमारे बिजली के लगते हैं अगर, लेकिन क्योंकि एक मॉडल, एक आर्ट बनाने में पुराने दिमाग के, पुराने ज़माने में जाने से ना, उसमें दीपक अगर हम रखेंगे अपने सरसों के तेल का तो उससे थोड़ी सी, या अगर घी तो आजकल लोग जलाते नहीं हैं, घी का दीपक जलाने से एक तो धुआं नहीं होता, धुआं नहीं होता, दूसरा वो हमारी वायु शुद्ध करता है, क्योंकि हम जब हवन करते हैं, जो हमारे सनातन धर्म में हवन किया जाता है, तो उसमें हम देसी घी डालते हैं ताकि वो हमारी वायु शुद्ध करने के लिए।
और उसमें तो बिजली भी खर्च नहीं होती है। जी। जी।
देसी घी का आप अगर रुई के साथ दीपक जलाते हैं तो वायु शुद्ध भी घर की होती है और अच्छा भी लगता है।
जी। तो काफ़ी अच्छा लगता है कि अपनी धरोहर को संभाल के रखना और उसे प्रोत्साहन मिला, उसकी सराहना होना काफ़ी अच्छा लगता है। आजकल की जो जनरेशन है जो बिल्कुल इसे भूलते जा रही है, या तो कुछ याद ही नहीं रखती कि ऐसी भी चीज़ें होती थी, लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरह से आपको आपका नामांकन हुआ है इस अवार्ड के लिए, अब आपको और ज़्यादा जो है motivation मिल रही होगी कि अब मुझे नेशनल अवार्ड लेना है। इस पर भी बात बताइए, और इसके अलावा जो आज की जनरेशन है जो भूलते जा रही है उनके लिए क्या कहोगे?
देखिए ये है कि आज युग आ गया पढ़ाई लिखाई का। आज कोई भी बच्चा जो है, चाहे हमारी फैमिली के बच्चे हैं, वो भी ऐसे हैं, क्योंकि ये काम होता है जब कपड़े मैले हो जाते हैं तो हाथ मुंह सारे काले हो जाते हैं, तो ये बच्चे उसमें जाते नहीं हैं।
जी।
और दूसरा, इस जो काम हम पीतल का इस वक्त कर रहे हैं, उसमें इतना काम करने में एक तो प्रॉफिट भी कम है, दूसरा आजकल मॉडर्न ज़माना आ गया, मशीनी युग आ गया, मशीन से ज़्यादा बर्तन बनते हैं, हाथ वाले बर्तन को लोगों ने ख़त्म कर दिया।
जी।
तो कोशिश तो यही है कि जो मैंने ये पुरानी चीज़ों को, मैं तो नए बच्चा तो काम इसमें नहीं आएगा, हाँ पुरानी कलेक्शन लोग कर सकते हैं अगर यही आर्ट क्राफ्ट जो हमारे बुज़ुर्गों का है, क्योंकि जो हाथ से बनाया गया वो आर्ट में भी उसने जो शक्ल दी और उसको काम किया हाथ से, तो क्राफ्ट में भी आ गया। जो बच्चा, मैंने काफ़ी जब एग्जीबिशन की तो मैंने शुरुआत बच्चों को, बड़े लोगों के कहाँ से कराई, जो हमारे रिपब्लिक india के काइन थे, जैसे एल्युमिनियम के काइन ये बहुत जल्द ख़राब होते हैं।
जी, जी।
तो ये मैंने हर जब भी मैं स्कूल कॉलेजों में गया, जैसे गांधीनगर कॉलेज में, परेड कॉलेज में, मुबारक मंडी स्कूल में, कुछ और स्कूल में, तो मैं बच्चों को पाँच पाँच सात सात एक वो काइन के पैकेट बना के ना, तो हर बच्चे को देने की कोशिश करता कि बच्चों ये आज से ये मेरी तरफ से आपको एक गिफ्ट है और आने वाले वक्त में इसको आगे बढ़ाने की कोशिश करिए। ये तो आपकी फाउंडेशन मैंने दिया, कल को जो भी आपको जेब खर्च छोटा सा मिलता है कुछ चीज़ें उससे निकालिए। ये ज़रूरी नहीं है कि आप इसी को, आप देखिए एक पेंसिल से शुरू कर सकते हैं, आप किसी घर में जो कपड़े हैं उसके बटन से शुरू कर सकते हैं।
उनकी जो आने वाली जनरेशन होगी।
आपने बड़े दादा परदादा के या नानी के जो भी जिसके जिनके घर में बुज़ुर्ग कोई है उनको कपड़ों से रख सकते हैं, उनके बटनों से शुरू कर सकते हैं। कोई भी चीज़ आप छोटी से एक दिन शुरू करोगे, एक दिन बहुत बड़े आदमी बनोगे।
जी, जी।
और ये बाकी रही नेशनल अवार्ड की, वो कभी हमने सोचा नहीं, ये भी नहीं सोचा था, लेकिन वक्त का कोई पता नहीं होता कैसा काम होगा कैसा नहीं।
जी, जी। जी, जी। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो हम उम्मीद करते हैं कि जिस तरह से स्टेट अवार्ड के लिए इनका नामांकन हुआ है, वैसे नेशनल इंटरनेशनल अवार्ड के लिए भी इनका जल्द से जल्द नामांकन होगा। हमारी शुभकामनाएं जो है आपके साथ है। इसके साथ साथ काफ़ी खूबसूरत मैसेज इन्होंने आज के युवाओं के लिए दिया, क्योंकि देश का भविष्य जो है, बच्चों को देश का भविष्य कहा जाता है, और अगर वही भविष्य हमारी धरोहर को संजो के रखेगा तो आने वाले समय में वो भी अपने कल्चर को, वो भी अपने हेरिटेज को जान पाएगी। अगले अपडेट लेकर फिर मैं हाजिर होंगी, तब तक के लिए आप देखते रहिए Young Bites, फिर जर्नलिस्ट राजीव गुप्ता के साथ मैं पूजा ठाकुर, Young Bites जम्मू।